बता दें कि Online gaming और कसिनो पर आने वाले एक अक्टूबर से अट्ठाईस फीसदी GST लगेगा और ये फैसला बुधवार को नई दिल्ली में हुई GST काउंसिलिंग की बैठक में लिया गया है, जिसके बारे में खुद वित्तीय मंत्री निर्मला सीतारमन ने जानकारी दी है। उन्होंने कहा है, Online gaming और कसिनो पर फेस वैल्यू का अट्ठाईस फीसदी GST लगेगा। बता दें कि GST काउंसिलिंग की बैठक में GST रेट्स और सुधारों से जुड़े कई मामलों पर गहन विचार विमर्श किया गया। इस दौरान Online gaming, कसिनो और हॉर्स राइडिंग पर GST दर को लेकर भी फैसला लिया गया। गौरतलब है कि इससे पिछली बैठक में Online gaming पर अट्ठाईस फीसदी की दर से GST लगाने का निर्णय लिया गया था, लेकिन gaming कंपनियों की ओर से इस फैसले का लगातार विरोध किया जा रहा था। हालांकि पिछली बैठक में लिए गए फैसले को बरकरार रखते हुए काउंसिलिंग इस बात पर राजी हुई है कि छह महीने बाद GST दर पर फिर से रिव्यू किया जाएगा। वहीं बुधवार को हुई बैठक के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा है कि Online gaming और कसिनो पर अट्ठाईस प्रतिशत GST एक अक्टूबर से लागू होने की उम्मीद है। वित्त मंत्री ने कहा है कि Online gaming और कसिनो के मामले में टैक्स प्रवेश स्तर पर लगेगा। यदि कोई व्यक्ति हजार रुपए का दाव लगाता है तो हजार रुपए पर टैक्स लगेगा। अगर वह तीन सौ रुपए जीतता है और फिर से तेरह सौ रुपए का दाव लगाता है तो जीतने वाली राशि पर GST नहीं लगाया जाएगा। बता दें कि GST काउंसिलिंग ने अपनी पिछली बैठक में सिफारिश की थी, Online gaming के मामले में स्पष्टता के लिए कानून में संशोधन किया जा सकता है। काउंसिलिंग ने कसिनो, घुड़दौड़ और Online gaming के क्षेत्र में टैक्स पर स्पष्टता के लिए सी GST अधिनियम दो हज़ार सत्रह और आई GST अधिनियम दो हज़ार सत्रह में संशोधनों की सिफारिश की थी।
हमारी इस वीडियो पर आप भी अपनी राय हमें comment कर कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना न भूलें और ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी जानकारी जानने के लिए आज ही I N N digital media को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।